अगर हम किसी दूसरे देश की यात्रा करते हैं तो आई कार्ड के तौर पर पासपोर्ट का होना जरूरी है। अभी अभी जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारतीय पासपोर्ट 82 यानी बयासीवें रैंक पर है और इसी के साथ भारतीय नागरिक अपने पासपोर्ट के साथ अट्ठावन विदेशी डेस्टिनेशन पर वीजा फ्री एंट्री कर सकते हैं। वहीं हमारा नापाक पड़ोसी पाकिस्तान नीचे से पांचवें स्थान पर है। 105 देशों की लिस्ट में आतंकवाद का सिनोनिम देश पाक ने अपने पासपोर्ट इंडेक्स में सेंचुरी लगा दी है और अफगानिस्तान का पासपोर्ट विश्व में सबसे कमजोर है। अब आप कहेंगे कि पाकिस्तान भारत तो ठीक है, लेकिन लिस्ट में टॉपर कौन है? घबराइए मत, अभी बताते हैं। वर्ल्ड डेमोक्रेसी में नंबर वन देश सिंगापुर का पासपोर्ट विश्व में सबसे पावरफुल है और इस पासपोर्ट के साथ आप एक देशों का भ्रमण बिना वीजा के कर सकते हैं। वहीं जर्मनी, इटली, जापान, फ्रांस और स्पेन दूसरे स्थान पर हैं और ये देश अपने पासपोर्ट के साथ एक देशों में वीजा फ्री एंट्री के लायक हैं। और तीसरे स्थान पर Austria, Finland, Ireland, Luxembourg, Netherlands, South Korea और सूडान है जो एक सौ इक्यानवे देशों में वीजा फ्री एंट्री के लिए एलिजिबल हैं। वहीं दुनिया का सबसे पावरफुल देश यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का पासपोर्ट आठवें स्थान पर है जो सिर्फ एक सौ छियासी देशों में वीजा फ्री एंट्री के लायक है। वैसे Henley passport index London based immigration consultancy Henley and पार्टनर्स और इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन यानी आईएटीए के ऑथेंटिक डेटा के आधार पर तैयार किया जाता है और इस इंडेक्स में जिस देश की पासपोर्ट रैंकिंग जितनी बेहतर होती है उतने देशों में उसे वीजा फ्री एंट्री मिलती है और यह रैंकिंग साल में दो बार जारी की जाती है। इससे पहले फरवरी 2024 की रैंकिंग में भारतीय पासपोर्ट 80 रैंक पर था। तो जरूरत है भारत सरकार को अपने पासपोर्ट और बेहतर करने की, तभी हम विश्व मानचित्र पर और मजबूती से खड़े हो सकेंगे।